नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam classes study में। आज की इस वीडियो में उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा में पूछे जाने वाले hindi के सैंतीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट लेकर के आया हूं, जो आने वाली यूपी पुलिस परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण और रामबाण प्रैक्टिस सेट होंगे। अगर आप लोग दिन रात मेहनत करके अपने एग्जाम यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी लोगों को हमारे इन सैंतीस प्रश्नों के प्रैक्टिस सेट में आपको कम से कम पच्चीस प्रश्न तो सही करने ही होंगे। अगर आप पच्चीस पे भी सही नहीं कर पा रहे हैं तो आप अपना कीमती समय बर्बाद कर रहे हैं और पढ़ाई के नाम पर अपने आप को धोखा दे रहे हैं। तो आप लोग प्रैक्टिस सेट को पूरा करिएगा। प्रैक्टिस सेट पूरा करने के बाद आपको आपकी तैयारी पता लग जाए कि आपकी तैयारी यूपी पुलिस परीक्षा 2023 के लिए कितनी हुई है। इस प्रैक्टिस सेट को पूरा करने के बाद इसे आप अपने सभी छोटे भाइयों बहनों के पास जरूर शेयर कर देना, जिससे वो भी लोग इस प्रैक्टिस सेट को लगाएं और उन लोगों को भी अपनी तैयारी का पता लग पाए कि उनकी तैयारी कैसी चल रही है। प्रैक्टिस सेट पसंद आता है तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, जिससे और भी लोगों का भला हो पाए। तो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते शुरू करते हैं आज का अपना प्रैक्टिस सेट नंबर 235। इससे पहले मैं 234 hindi के प्रैक्टिस सेट अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में आपको सारे प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना hindi के सैंतीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट नंबर 235। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने कि अति मनिल बृजभानु कुमारी अधमुख रहत उदर नहीं चितवत ज्यों गत हारे थकित जुमारी छूटे चिकुर बदन कुमल्यानो ज्यों ननली हिसकर की मारी में अलंकार है। तो आपको बताना है कि इसमें कौन सा अलंकार है। तो कौन सा अलंकार है, चारों विकल्प आप पढ़ लीजिएगा और बताइएगा। तो इसमें अलंकार है उपमा अलंकार। कौन सा है? उपमा अलंकार है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि निम्न में से तत्सम शब्द है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर दूसरा में कौन सा शब्द है जो तत्सम शब्द है। तो कौन सा है? तो इसमें जो अपशब्द है, कौन सा अपशब्द, ये तत्सम शब्द है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा आपके सामने कि निम्न में से तद्भव शब्द है। तो कौन सा तद्भव शब्द है क्वेश्चन नंबर दूसरा में? तो इसमें हवा, हवा ये तद्भव शब्द है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौथा आपके सामने कि योगी का विलोम शब्द है। तो योगी का विलोम शब्द कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। तो योगी का विलोम शब्द होता है भोगी। कौन सा? भोगी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर पाँच में आपके सामने कि निम्न में शुद्ध वर्तनी है, तो आपको बताना है कि किसकी वर्तनी शुद्ध लिखी गई है। तो किसकी लिखी गई है? चिरंजीवी किस तरह से लिखा जाता है? तो चिरंजीवी लिखा जाता है ऑप्शन नंबर सी के अकॉर्डिंग। कौन से? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना के लिए एक शब्द है, तो क्वेश्चन नंबर छठवां बताना है आपको आंसर कि पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना के लिए एक शब्द है, तो इसके लिए एक शब्द कौन सा हो जाएगा? तो इसके लिए एक शब्द हो जाएगा प्रायश्चित। कौन सा? प्रायश्चित। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मृगांक पर्यायवाची है, तो मृगांक किसका पर्यायवाची है ये आपको बताना है। तो किसका पर्यायवाची है मृगांक? तो ये पर्यायवाची है सुधाकर का। किसका? सुधाकर का ये पर्यायवाची है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठवां आपके सामने कि करुणा किसकी रचना है? तो किसकी रचना है करुणा? तो ये रचना है रामचंद्र शुक्ल की। किसकी? करुणा रामचंद्र शुक्ल की रचना है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाल का बहुवचन है, तो बाल का बहुवचन कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। तो बाल का बहुवचन बाल ही रहता है, ये नहीं बदलता है। एक वचन बहुवचन में एक एक समान ही रहता है, बाल हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दुख शब्द का समानार्थी है, तो दुख शब्द का समानार्थी कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। तो दुख शब्द का समानार्थी हो जाएगा वेदना। कौन सा? वेदना, ये दुख शब्द का समानार्थी है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आंधी के आम मुहावरे का अर्थ है, तो इस मुहावरे का क्या अर्थ है? आंधी के आम, तो इस मुहावरे का अर्थ है सस्ती वस्तु। क्या? सस्ती वस्तु। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। गुड़ खाए गुलगुलों से परहेज लोकोक्ति का अर्थ है, तो इस लोकोक्ति का अर्थ क्या हो जाएगा? गुड़ खाए गुलगुलों से परहेज। क्वेश्चन नंबर बारहवां का आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किसी व्यक्ति से प्यार करके उसके व्यवहार से घृणा। क्या? किसी व्यक्ति से प्यार करके उसके व्यवहार से घृणा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द पुल्लिंग है उसे पहचानिए। तो आपको बताना है कि क्वेश्चन नंबर तेरह में कौन सा शब्द है जो पुल्लिंग है। तो मैं आपको बता चुका हूँ अच्छा और अच्छी लगाने से आपको स्त्रीलिंग और पुल्लिंग का पता चलता है। तो अच्छा बुढ़ापा ये पुल्लिंग शब्द है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। विशेषण मुख्यतः कितने प्रकार का होता है? तो कितने प्रकार का होता है विशेषण ये आपको बताना है। तो विशेषण मुख्यतः होता है चार प्रकार का। कितना? चार प्रकार का होता है विशेषण। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जहाँ सफाई है वहाँ डॉट डॉट है, तो क्या हो जाएगा?
क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। जहाँ सफाई है वहाँ तो वहाँ सुंदरता है। क्या है? वहाँ सुंदरता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मैं खाना खा चुका हूँ, इस वाक्य में भूतकालिक भेद इंगित कीजिए। तो आपको बताना है कि मैं खाना खा चुका हूँ, इसमें कौन सा भूतकाल है? तो इसमें भूतकाल है पूर्ण भूतकाल। कौन सा? पूर्ण भूतकाल। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पीपर पात सरस मंडोला में अलंकार है, तो इसमें कौन सा अलंकार है कि पीपर पात सरस मंडोला, तो इसमें अलंकार है उपमा अलंकार। कौन सा? उपमा अलंकार है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में तत्सम शब्द है, तो इनमें से कौन सा तत्सम शब्द है ये आपको बताना है। तो कौन सा? तो इसमें तत्सम शब्द है प्रहार। कौन सा? प्रहार, ये तत्सम शब्द है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपके सामने उन्नीस है कि निम्न में से तद्भव शब्द है, तो आपको उन्नीस में आपको तद्भव शब्द बताना है कि क्वेश्चन नंबर उन्नीस में कौन सा शब्द है जो तद्भव है। तो इसमें पत्ता, पत्ता ये तद्भव शब्द है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है कि कठिन का विलोम शब्द है, तो कठिन का विलोम शब्द कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। तो कठिन शब्द का विलोम शब्द होता है सरल। कौन सा? सरल होता है कठिन का विलोम शब्द। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से शुद्ध वर्तनी है, तो आपको बताना है किसकी वर्तनी शुद्ध है। तो किसकी वर्तनी शुद्ध है क्वेश्चन नंबर इक्कीस में, तो इसमें जो सकल है इसकी वर्तनी शुद्ध है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है आपके सामने कि ऐसी चीज़ का निर्माण जो पहले से विद्यमान ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है, तो इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? ऐसी चीज़ का निर्माण जो पहले से विद्यमान ना हो, विद्यमान ना हो, सॉरी विद्यमान नहीं, विद्यमान ना हो, यानी मतलब विद्यमान, विद्यमान का मतलब हो जो चीज़ पहले से ना हो, तो इसके लिए एक शब्द हो जाएगा आविष्कार। क्या? आविष्कार। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किरण का पर्यायवाची शब्द है, तो किरण का पर्यायवाची शब्द कौन सा है ये आपको बताना है। तो किरण का पर्यायवाची शब्द है मरीचि। कौन? मरीचि, ये किरण का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आचरण की सभ्यता किसकी रचना है? तो ये किसकी रचना है? आचरण की सभ्यता, तो ये रचना है सरदार पूर्ण सिंह की। किसकी? आचरण की सभ्यता, ये सरदार पूर्ण सिंह की रचना है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा शब्द विशेषण है? तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है क्वेश्चन नंबर पच्चीस में कि कौन सा शब्द है जो विशेषण है। तो इसमें जो निपट, कौन सा? निपट, ये शब्द विशेषण है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
थोड़ा पानी दीजिए, इसमें थोड़ा शब्द क्या है? तो क्या है इसमें थोड़ा शब्द वो आपको बताना है। थोड़ा पानी दीजिए, तो इसमें जो थोड़ा शब्द है वो है आपका विशेषण। क्या ये विशेषण है? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मीमांसा शब्द का समानार्थी है, तो मीमांसा शब्द का समानार्थी कौन सा हो जाएगा वो आपको बताना है। तो इसका समानार्थी शब्द हो जाएगा विवेचना। क्या? विवेचना इसका समानार्थी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आबनूस का कुंदा मुहावरे का अर्थ है, तो इस मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा? आबनूस का कुंदा, तो इस मुहावरे का अर्थ हो जाएगा अत्यंत काले रंग का मनुष्य। क्या? अत्यंत काले रंग का मनुष्य। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तू डाल डाल मैं पात पात लोकोक्ति का अर्थ है, तो इस लोकोक्ति का क्या अर्थ है कि तू डाल डाल मैं पात पात, तो इस लोकोक्ति का अर्थ है दोनों चालाक। क्या? दोनों चालाक। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस है आपके सामने कि सार्वनामिक विशेषण किसे कहते हैं? तो किसे कहते हैं सार्वनामिक विशेषण, ये आपको बताना है। तो सार्वनामिक विशेषण कहते हैं कि जिस सर्वनाम शब्दों का प्रयोग संज्ञा की विशेषता बताने के लिए हो, किसके लिए? जिसका, जिस सर्वनाम शब्द का प्रयोग संज्ञा की विशेषता बताने के लिए हो उसे हम सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने, कलाकार में जन्मजात डॉट डॉट अनिवार्य है, तो क्या अनिवार्य है कलाकार में, ये आपको बताना है। तो कलाकार में जन्मजात प्रतिभा अनिवार्य, क्या प्रतिभा अनिवार्य है? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लिबास का समानार्थी शब्द नहीं है, तो कौन सा वो शब्द है जो लिबास का समानार्थी नहीं होगा? तो लिबास मतलब होता है कपड़ा, तो इसका समानार्थी हो जाएगा ये कपास। ये लिबास का समानार्थी शब्द नहीं होगा, कपास नहीं होगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि परिधान, कपड़ा, चीर ये लिबास के समानार्थी शब्द हैं। बैसाख नंदन पर्यायवाची है, तो ये किसका पर्यायवाची है? बैसाख नंदन, तो ये पर्यायवाची है गधा का। किसका? ये गधा का पर्यायवाची है। क्वेश्चन नंबर तेईस का, सॉरी तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। महेश ने डॉट डॉट से देशभक्ति का संकल्प लिया, तो किससे लिया ये आपको बताना है कि महेश ने दृढ़ता से देशभक्ति का संकल्प लिया। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से शुद्ध वर्तनी है, तो बताइएगा आपको क्वेश्चन नंबर पैंतीस में किसकी वर्तनी है वो शुद्ध है, तो किसकी वर्तनी शुद्ध है, चारों विकल्प आप देख लीजिएगा और बताइएगा। तो इसमें जो कृषि लिखा है ये शुद्ध वर्तनी है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
दामन का समानार्थी शब्द है, तो इसका समानार्थी शब्द कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, तो इसका समानार्थी शब्द हो जाएगा आंचल। कौन सा? आंचल। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप बताइए कि आपने हमारे इन छत्तीस प्रश्नों में से कितने प्रश्न सही किए हैं और आपको ये प्रैक्टिस सेट कैसा लगा। प्रैक्टिस सेट पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अपन नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद मेरे प्यारे साथियों।